जैसा कि हमने पिछली तीन क्लासों में देखा, संख्या पद्धति को हम धीरे धीरे लेके आगे बढ़ा रहे हैं, बहुत बारीक से बारीक चीज़ें ले रहे हैं ताकि आपको कोई कठिनाई ना हो, और जो कि आपको कहीं अवेलेबल नहीं होता या जो स्किप कर जाते हैं हम कठिन कठिन पढ़ने के चक्कर में, वो चीज़ें सरल से सरल या जो बहुत बेस है, पूरी मैथ का आधार है, उसको हम पूरा का पूरा कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आज हमारी संख्या पद्धति की फोर्थ क्लास होगी, तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जातीयमान, परिशुद्ध मान या वास्तविक मान या अंकित मान। इसी से आगे जाके हम पढ़ेंगे स्थानीय मान। तो जो वास्तविक मान, जातीय मान, परिशुद्ध मान, अंकित मान, ये चारों एक ही नाम हैं। इनको इंग्लिश में लोकल वैल्यू, face value और रियल वैल्यू, इस तरीके से नामों से जाना जाता है। जैसे हम कोई भी संख्या लिखें, चार हज़ार पाँच सौ सड़सठ ये लिखा हुआ है, इस संख्या में पाँच का जातीय मान क्या होगा? तो किसी भी संख्या में या दी गई किसी भी संख्या में जातीय मान किसी भी अंक का वह स्वयं अंक ही होता है। मतलब अंकित मान face value, लोकल पहचान होती है। जैसे छः का जातीय मान या छः का अंकित मान वह अंक या वह संख्या पर्टिकुलर स्वयं होगी। तो संख्या पाँच हजार सॉरी संख्या चार हजार पाँच सौ सड़सठ में चार का जातीय मान चार ही होगा, पाँच का पाँच, छः का छः और सात का सात। तो दी गई किसी भी संख्या में किसी भी अंक का जातीय मान वह अंक स्वयं होता है। place value, अगर इसकी हम डेफिनेशन की बात करें तो ध्यान से सुनना, किसी भी संख्या में किसी भी अंक के जातीय मान और उसके स्थान का आपस में गुणा कर देना ही स्थानीय मान कहलाता है उस संख्या में उस अंक का। तो जैसे इसको देखें, चार हज़ार पाँच सौ सड़सठ ही ले लें हम, जो कि हमने जातीय मान में लिया हुआ था। तो इसमें अगर हमसे पूछा जाए कि पाँच का स्थानीय मान क्या होगा, तो पाँच का स्थान कौन सा है? हंड्रेड, इकाई, दहाई, सैकड़ा, सौवा है। और पाँच का ही जातीय मान क्या होगा? वो होगा पाँच। इन दोनों का आपस में गुणा कर देने से इसका स्थानीय मान बनेगा पाँच सौ। इसी तरीके से बाकी के अंकों में करना है, या फिर इसी क्वेश्चन को हल करने के लिए ये डेफिनेशन हम थोड़ी सी बदलें बदलें इस तरीके से कि पाँच का स्थान स्थानीय मान हमको बताना है, या छः का बताना है, या सात का, या चार का। तो सीधा सा इकाई से उसको काउंट करें, इकाई, दहाई, सैकड़ा, कौन सा स्थान है इसका? सौवा। तो कुछ नहीं करना, वही अंक लिख के और जीरो लगा दो उसके पीछे, वही अंक लिख के उसके पीछे जितने अंक हैं उतने जीरो लगा दो। जैसे चार का स्थानीय मान हमको बताना है तो चार को लिखो और जितने उसके पीछे अंक हैं उतने जीरो लगा दो।
होता कुछ नहीं है, इन जातीय मान और स्थानीय मान के कॉम्बिनेशन से क्वेश्चन बनते हैं कुछ, जो कि हम देखेंगे आगे। तो वैसे इसकी आपके लिए कहीं परिभाषा तो बतानी नहीं है कि परिभाषा होती क्या है, और अगर आपको ज़रूरत है तो आप नोट कर लें या लिख लेना कि किसी भी संख्या में किसी भी अंक का स्थानीय मान उस अंक के जातीय मान या अंकित मान और उसके स्थान का आपस में गुणनफल होता है। क्लियर है? ठीक है। तो 4567 में अगर 7 का स्थानीय मान पूछेंगे तो 7 ही होगा, और 6 का स्थानीय मान पूछेंगे तो 6 और ये पीछे एक अंक है तो एक जीरो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके कुछ क्वेश्चन देखते हैं। जैसे कि क्वेश्चन है हमारा चार करोड़ अट्ठाईस लाख तिरसठ हज़ार पंद्रह में प्रत्येक अंक का स्थानीय मान निम्नांकित होगा। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख, दस लाख और करोड़। तो इकाई में पाँच है और इकाई का स्थान एक होता है तो पाँच का स्थानीय मान पाँच ही होगा। इसी तरीका तरीके से दहाई के स्थान पर एक है और दहाई का जो स्थान होता है वो दसवां होता है, तो दस और एक का गुणा करेंगे तो इसका स्थानीय मान दस होगा। और सैकड़े के स्थान पर इस संख्या में जीरो है और जीरो का जो जाति मान होगा वो जीरो ही होगा और जो जीरो का स्थान है वो सौवा है। इस तरीके से जो जीरो का स्थानीय मान आएगा वो जीरो ही आएगा। तो यहाँ से ये क्लियर होता है कि किसी भी संख्या में शून्य किसी भी प्लेस पर हो, किसी भी स्थान पर हो, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस लाख, दस हज़ार, करोड़ कहीं भी, तो उसका जो स्थानीय मान होगा वो हमेशा शून्य ही होगा। मतलब जीरो का स्थानीय मान जो होता है वो जीरो ही होगा, चाहे वो इकाई के प्लेस पर हो, चाहे जीरो दहाई के प्लेस पर हो, चाहे जीरो सैकड़े के प्लेस पर हो। तो ये आपको याद रखना है क्योंकि इस पर कई बार क्वेश्चन आए हुए हैं। इसके आगे तीन, जो तीन है वो हज़ार के स्थान पर है, तो तीन का जो जाति मान होगा वो तीन और तीन का जो स्थानीय स्थान है वो हज़ार है। तो इस तरीके से तीन का जो स्थानीय मान होगा वो तीन हज़ार। इसी पैटर्न में ये आगे बढ़ा हुआ है, तो आप पूरा इसको देख सकते हैं। क्लियर है। लेकिन सिर्फ इतना याद रखना है कि जीरो का जो स्थानीय मान होता है वो हमेशा जीरो ही होता है, वो कभी नहीं बदलता, चाहे जीरो किसी भी प्लेस पर क्यों ना हो। संख्या चार हज़ार पाँच सौ सड़सठ में चार के स्थानीय मान और छः के अंकित मान का गुणनफल क्या होगा? चार के स्थानीय मान और छः के अंकित मान का गुणनफल क्या होगा? तो चार का स्थानीय मान क्या करना है, चार उसी अंक को लिखना है और उसके पीछे जितने जीरो हैं, सॉरी जितने अंक हैं उतने जीरो लगा देना। और छः का जो जाति मान होगा वो क्या होगा, छः ही होगा। क्लियर है, जो कि मैं पीछे बता चुका हूँ। बस इसका आपस में गुणा करना है, चार का छः गुना चौबीस और ये तीन जीरो, तो इस तरीके से आ जाएगा चौबीस हज़ार। क्लियर है। अब इसी क्वेश्चन में अगर हमसे बोला होता कि चार हज़ार पाँच सौ सड़सठ में पाँच के स्थानीय मान और छः के जातीय मान का अंतर कितना होगा, तो पाँच का स्थानीय मान कितना हो जाएगा, पीछे दो अंक हैं तो दो जीरो, छः का जातीय मान छः ही होगा, बस घटाना है हमारे लिए, तो ये फाइनली आ जाएगा चार सौ चौरानवे। क्लियर है? इस तरीके से तो क्या पूछ सकता है किसी भी क्वेश्चन में, इस सिंपल क्वेश्चन में कि गुणा, जोड़ना, घटाना, इससे ज़्यादा कुछ पूछेगा नहीं। और आगे देखते हैं,
स्थानीय मान पर आधारित एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है हमारा, जो कि लिखा हुआ है संख्या पाँच लाख पाँच हज़ार पचास अगर पाँच गुणा दस पर एक्स की पावर, पाँच गुणा दस प्लस पाँच गुणा दस पर वाई प्लस पाँच गुणा दस पर जेड की पावर से मिलकर बनी हो तो x plus y plus z बराबर क्या होगा। तो जैसा कि मैंने बताया स्थानीय मान पर आधारित है, तो इसको हम उसी तरीके से हल करेंगे। जैसा आप देख पा रहे हैं जो संख्या है उसमें तीन बार पाँच है और जो संख्या बनाने को लिखी गई है उसमें भी तीन बार पाँच है और तीन की पावर जो पावर दे रखी है वो तीन जगह हमें आंसर करना है। दस पर एक्स की पावर प्लस दस पर वाई की पावर प्लस दस पर जेड की पावर, और इन पावर को हमारे लिए पाँच गुणा दस पर, क्योंकि पाँच पाँच यहाँ लिखे हुए हैं उसी से कन्वर्ट करके बताना है। तो सबसे पहला पाँच देखें आप, इसका स्थानीय मान कितना होगा वो लिखना है, इसका स्थानीय मान कितना होगा वो लिखना है, और इसका स्थानीय मान कितना होगा वो लिखना है। तो फर्स्ट लास्ट वाले पाँच का अपन स्थानीय मान देखें तो पचास, और ये बन कैसे सकता है दस की पावर के रूप में, तो हम लिखेंगे पाँच गुणा दस पर एक की पावर, इस तरीके से बन जाएगा। क्लियर है? फिर दूसरा पाँच है, इसका स्थानीय मान कितना होगा पाँच सौ, सॉरी पाँच हज़ार। दूसरा वाला पाँच है, इसका स्थानीय मान कितना होगा पाँच हज़ार होगा। और ये बनेगा कैसे, पाँच गुणा दस पर तीन की पावर। और जो तीसरा पाँच है उसका स्थानीय मान कितना होगा, तो ये देखना है हमारे लिए कि इस पाँच के बाद कितने अंक हैं, तो उतने जीरो लगा देंगे। तो पाँच अंक हैं तो पाँच जीरो लगा देंगे। क्लियर है? और ये अगर हम दस की पावर के रूप में लिखना चाहें तो कुछ इस तरीके से लिखा जाएगा, पाँच गुणा दस पर पाँच की पावर, क्योंकि एक दो तीन चार पाँच, पाँच जीरो हैं, मतलब एक लाख का गुणा करना है पाँच में, तो हो गया पाँच लाख। अब x की वैल्यू हम इसको मान लें या इसको मान लें, उससे कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं, क्योंकि हमको प्लस करना है। तो x बराबर एक, y बराबर तीन और z बराबर पाँच, तो ये फाइनली कितना हो जाएगा पाँच तीन आठ और एक नौ। क्लियर है? ठीक। अब अगर ये x plus y plus z ना पूछ के उसने पूछा होता है x into y into z, तो तब भी करना यही यही पड़ेगा हमको। और एक गुणा तीन गुणा पाँच, इस तरीके से गुणा कर देंगे तो पाँच का तीन गुना कितना हो जाएगा पंद्रह। यहाँ इस एक का कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। अब अगर इसी क्वेश्चन को हम देखना चाहें कि ये शॉर्ट ट्रिक में कैसे होगा, या डायरेक्ट करना चाहें तो डायरेक्ट कैसे करेंगे, तो उसके लिए करना कुछ नहीं है, ये देखना है कि पाँच या कोई भी अंक कितनी बार है। जैसे कि इसमें दे रखा है पाँच कितनी बार, तीन बार, चार बार, जितनी बार भी हो, तो इस वाले पाँच के बाद कितना अंक है या कितना जीरो है, एक है, तो ये पचास, तो दस पे कितने की पावर बनेगी, एक की। अगर हम एक्स वाई और जेड देखें तो दस पे कितनी पावर बनेगी, एक की। फिर दूसरे वाला पाँच, तो एक दो तीन, इस पाँच का स्थानीय मान पाँच हज़ार होगा और पाँच हज़ार में एक हज़ार का गुणा कर रहे होंगे, या फिर कितने जीरो आ रहे होंगे, तीन, तो तीन लिख लेंगे। और तीसरे वाले पाँच में कितने अंक हैं इसके बाद में, पाँच, मतलब पाँच जीरो आएंगे, तो जेड की वैल्यू दस पे कितने की पावर होगी, पाँच की, तो इन सबको ऐड कर देंगे तो पाँच तीन आठ और एक नौ, तो इस तरीके से सीधा हो जाएगा। अब अगर और कोई दूसरा क्वेश्चन होता, क्लियर है, जैसे कि हम बना लेते हैं कोई क्वेश्चन, लो इस तरीके से कोई एक क्वेश्चन ये लिखा हुआ है सत्तर लाख सात हजार सत्तर, क्लियर है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख सत्तर लाख सात हजार सत्तर, ये लिखा हुआ है क्वेश्चन, है ना। क्वेश्चन है हमारा सत्तर लाख सत्तर लाख सात हजार सत्तर। ये अगर क्वेश्चन इसी तरीके से हो कि सात गुणा दस पर एक्स की पावर प्लस सात गुणा दस पर वाई की पावर प्लस सात गुणा दस पर जेड की पावर से मिलकर बना हुआ है, तो x plus y plus z के बराबर कितना होगा, तो इसको अब हम सीधे से करेंगे। इस सात का स्थानीय मान कितना होगा, सत्तर, और सत्तर में दस है, दस पे कितने की पावर आएगी, एक की, क्लियर है, प्लस इस वाले सात का स्थानीय मान कितना होगा, सात हजार, और सात हजार लिखने के लिए सात में कितने का गुणा करेंगे हम, एक हजार का, और एक हजार में अगर हम एक हजार को दस की पावर के रूप में लिखना चाहें तो उसको कैसे लिख रहे होंगे हम, दस पर तीन की पावर, तो इस तरीके से यहाँ पे तीन की घात आ जाएगी। फिर इसके बाद लिखा हुआ है ये सात, तो इसमें सात का स्थानीय मान कितना हो रहा है, सत्तर लाख हो रहा है, क्लियर है। इस वाले सात का स्थानीय मान सत्तर लाख, और सत्तर लाख बनाने में अगर हम दस की पावर से लेके बनाएं तो सात गुणा दस लाख का गुणा करेंगे और दस पर कितने की घात आ जाएगी, छः की घात आ जाएगी, क्लियर है। बस इसके लिए अब हमारे लिए ऐड कर देना छः तीन नौ और एक दस, क्लियर। मैं आशा करता हूं आपके लिए समझ में आया होगा ये डायरेक्ट वाला तरीका। इसको आप ट्रिक भी मान सकते हैं या फिर डायरेक्ट तरीके से भी मान सकते हैं। इस तरीके से ये क्वेश्चन हल करेंगे। आपने देखा कि हमने स्थानीय मान के लिए देखा जो कि सामान्य संख्याएं थी या पूर्ण संख्या भी बोल सकते हो जो कि कंप्लीट थी, लेकिन आप भी
हमेशा देखते हैं या छात्र ज़्यादातर देखते हैं कि वो कठिन के पीछे हमेशा भागते रहते हैं। तो अगर यहीं मैं एक बात करूँ, एक क्वेश्चन और बनता है कि दशमलव संख्याओं के स्थानीय मान, और जिनको हम गलती से कुछ और ही पढ़ लेते हैं कि इकाई दहाई सैकड़ा पढ़ लेते हैं, जो कि ऐसा होता नहीं है। तो देखें यहाँ पर अगली हेडिंग डालेंगे हम दशमलव संख्याओं के स्थानीय मान। इसमें कोई भी संख्या ले लें, अगर हम ये लिखा हुआ है चार सौ पच्चीस दशमलव एक सौ दशमलव तीन सौ उनसठ, इस तरीके से लिख लेते हैं। अब इसमें जो डाउट रहता है हमेशा कि हम इकाई इसको भी पढ़ते हैं, तो ये इकाई होती नहीं है, ना ये दहाई है ना ये सैकड़ा है। और कई लोग इसको इकाई पढ़ते हैं तो इकाई दहाई सैकड़ा तो ये ऐसा भी नहीं है, तो फिर है क्या? तो सबसे पहले मैं बताऊं आपके लिए, इकाई तो ये है जो कि आप जानते हो, दहाई ये है और ये सैकड़ा। इसी तरीके से पैटर्न आगे बढ़ता जाएगा, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख की तरफ। क्लियर है? इसके पीछे क्या होता है, तो ये है भाई दशांश। दशांश मतलब दसवांश, ठीक है। ये है शतांश मतलब सौवांश, या अंश का मतलब होता है भाग, अंश मतलब होता है भाग। दशांश मतलब दसवां भाग या दसवां अंश, शतांश मतलब सौवां भाग या सौवांश, और ये यहां पर है सहस्त्रांश। सहस्त्र बाहु तो सुना होगा आप लोगों ने, सौ भुजाओं वाला। इस तरीके से सहस्त्रांश मतलब सौवांश या सौवा भाग। इसके लिए अगर इंग्लिश में देखें तो यूनिट बोलते हैं, इसके लिए टेंथ बोलते हैं, टेंस बोलते हैं, इसके लिए हंड्रेड बोलते हैं, ठीक है। इनको इंग्लिश में क्या बोलेंगे, इसके लिए बोलेंगे टेंथ्स, इसको इसको बोलते हैं टेंथ्स और इसको बोलते हैं हंड्रेड्स और इसको बोलेंगे थाउजेंड्स। टी एच एस आ जाता है बस लास्ट में, और कुछ नहीं होता है इस तरीके से। तो चार सौ पच्चीस दशमलव तीन सौ उनसठ में ये तो सिर्फ अभी इनको हमने पढ़ा कि इनको बोलते किसको क्या है। इसके बाद हमारे लिए ये देखना है कि दशमलव के पीछे वाले अंकों का स्थानीय मान क्या होता है और कैसे निकाला जाता है। तो अगर इसमें मैं अभी भी देखूं कि 425 में 4 का स्थानीय मान तो वही 400 होगा, या मैं पूरा इस तरीके से लिख दे रहा हूं कि 4 का स्थानीय मान इस वाले 4 का, तो ये हो जाएगा 400। फिर 2 का स्थानीय मान ये हो जाएगा 20 और पाँच का स्थानीय मान ये हो जाएगा पाँच। इस वाले पार्ट का, ये पार्ट का स्थान, स्थानीय मान ये लिखा हुआ है। फिर दशमलव के बाद वाले अंकों का स्थानीय मान जो कि लिखा हुआ है दशमलव के बाद तीन पाँच नौ। तो सबसे पहले तो ये तो आपने क्लियर कर लिया कि अब आप कभी भी इसको इकाई दहाई सैकड़ा नहीं पढ़ेंगे, ना ही यहाँ से इस तरफ ना ही इस तरफ से इस तरफ, जो कि ये बिल्कुल भी नहीं होते हैं। मैं अभी क्लियर करा दूंगा कैसे नहीं होते हैं। जैसे कि आप जानते हैं 425 में पाँच कैसे बना हुआ है, दस की पावर से लेके बना हुआ है। तो पाँच गुणा दस पर जीरो की पावर इज इक्वल टू पाँच ही आया। दो, दो गुणा दस पर एक की पावर तो बीस बना, तो हो गया बीस स्थानीय मान, ठीक है। चार, चार गुणा दस पर तीन की पावर तो हो गया चार सौ, तो हो गया चार का स्थानीय मान चार सौ। लेकिन ये दशमलव तीन पाँच नौ, अब आपने बोल दिया कि ये इकाई है, मतलब तीन गुणा दस पर जीरो की पावर, तो ये क्या बनेगा, तीन बनेगा, लेकिन ये तो दशमलव तीन है। फिर आपने बोल दिया कि पाँच गुणा दस पर दो की पावर, तो ये तो पचास बना, लेकिन ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है, ये तो पचास है भी नहीं, ठीक है। नौ, फिर आपने बोल दिया नौ गुणा दस पर तीन की पावर, तो कितना बनना चाहिए, नौ सौ बनना चाहिए, जो कि बिल्कुल भी नहीं है। अपोजिट समझ में आ रहा है कि दो जीरो आगे आएंगे, पीछे तो आ ही नहीं सकते। तो इस तरीके से ये कभी भी आप ये गलती ना करें कि इनको आप इकाई दहाई सैकड़ा पढ़ें, जो कि बिल्कुल भी नहीं होता है। कोई भी ऐसी किसी भी संख्या में ये इसी पैटर्न पे आगे बढ़ता जाता है। ये दशांश है मतलब दसवां भाग, ये शतांश है, ये सहस्त्रांश है। इसी तरीके से पैटर्न आगे बढ़ता जाएगा। यहाँ का पैटर्न ये आप जानते हो, ये इस तरीके से आगे बढ़ता जाता है। तो अगर मैं बोलूँ दशमलव संख्याओं में बाएं से दाएं तरफ जाने पर, बाएं से दाएं तरफ जाने पर संख्याओं के भाग में पॉइंट या बोलें गुणा एक बटे दस होता जाता है, गुणा एक बटे दस गुना होता जाता है बाएं से दाएं तरफ जाने पर। ये बायां है और ये दायां, बाएं से दाएं तरफ जाने पर गुणा एक बटे दस गुना होता जाता है। क्लियर है? तो जैसे तीन है, तीन गुणा एक बटे दस और पाँच है तो ये पाँच गुणा दस का दस गुना सौ होगा, तो एक बटे पाँच गुणा एक बटे सौ आ जाएगा, फिर नौ गुणा एक बटे हज़ार, इस तरीके से बढ़ता जाएगा पैटर्न। तो ये आप नोट कर लें। इसमें मैं आगे बढ़ता हूँ, दशमलव के बाद वाली संख्याओं का आपके लिए या बाद वाले अंकों का स्थानीय मान बताता हूँ। जैसे कि इनके हम नाम तो जान ही चुके हैं, ये दशांश है, शतांश है, सहस्त्रांश है। क्लियर? अंश मतलब इनके नाम से बोध हो रहा है कि ये भाग को बोलने का, रिप्रेजेंट करने का इस तरीके से कोई तरीका है। तो तीन का स्थानीय मान हमारे लिए देखना है।
तो हम ये देखें कि तीन में या जो अंक हम ले रखे हैं उसके कितने अंकों के पहले दशमलव है, तो एक ही अंक के पहले दशमलव है या वो दशमलव के बाद ही है तुरंत, है ना, क्लियर है। तो इसको हम बनाएंगे तो ये बनेगा कैसे, इसमें गुणा करना पड़ेगा एक बटे दस, तो ये फाइनली हो जाएगा तीन बटे दस, इसका स्थानीय मान होगा। क्लियर है। एक तो इसको ये बोल सकते हैं, दूसरा इसको या करके, क्योंकि ऑप्शन पे डिपेंड करती है ना चीज़ें, कई चीज़ें हमारे ऊपर डिपेंड नहीं करती कि हम क्या बोल रहे हैं या हम आंसर क्या कर रहे हैं, वो नहीं करता कोई मायने। मायने क्या करता है कि वो चार ऑप्शन में से उसने पूछा किस लेवल से है आंसर के लिए। तो ये बिल्कुल भी उस ना सोचे कि ट्रिग्नोमेट्री बननी चाहिए, अलजेब्रा ही बननी चाहिए, समय आने पे वो भी देखेंगे। बारीकियां हमारी अगर बहुत मजबूत होंगी तो वही बात है ना, बूंद बूंद से घड़ा भरता है। तीन गुणा एक बटे दस बराबर तीन बटे दस, या इसी के लिए बोल सकते हैं हम कि तीन दशांश। क्लियर है, ये भी इसका आंसर होगा, ये भी सही है और ये भी सही है। डिपेंड ये करता है कि ऑप्शन में कौन सा आना है, दोनों का भी आएंगे नहीं। अगर आपको लगे कि नहीं दोनों आ जाएंगे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है, क्योंकि एग्जामिनर ऐसा थोड़ी ना है कि वो दोनों चीज़ें डाल देगा। फिर आगे बात करते हैं हम पाँच का स्थानीय मान। पाँच के स्थानीय मान में हमारे लिए ये देखना है कि ये दशमलव के कितने अंकों के बाद है या इससे दशमलव कितने अंकों के पहले है, तो दो अंकों के पहले है। क्लियर है। इसको हम कैसे बनाएंगे, वही मैंने बोला था कि दशमलव संख्याओं में बाएं तरफ से दाएं तरफ जाने पर संख्याओं में एक बटे दस गुने की वृद्धि होती है। तो एक बटे दस था, एक बटे दस का गुणा और कर देंगे इसमें तो एक बटे सौ आ जाएगा फाइनली। तो ये बनेगा पाँच बटे सौ। क्लियर है। इसका स्थानीय मान क्या आ जाएगा, पाँच बटे सौ, या फिर इसका आप बोल सकते हैं कि पाँच शतांश। क्लियर है, पाँच शतांश, ये भी आंसर सही है और ये भी सही है। क्लियर है, ठीक है। आगे देखते हैं हम नौ। तो इस नौ का हमें ये देखना है कि ये दशमलव के कितने अंकों के बाद है। एक दो, तीसरा इसका स्थान है, दशमलव के बाद इसका स्थान कौन सा है, तीसरा है। तो इसमें कितने का गुणा करेंगे हम, एक दो तीन, एक बटे हजार का गुणा करेंगे। क्लियर है। तो ये क्या बन जाएगा, नौ बटे हजार। तो एक तो आंसर इसका ये हो गया, या फिर एक आंसर क्या हो जाएगा इसका, ये वाला नौ सहस्त्रांश या फिर नौ बटे एक हजार। इसके दो आंसर हो सकते हैं। क्लियर है। अब अगर इसमें आपके लिए कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट में बताएं, मैं फिर से बता दूंगा, या मैं अभी एक और क्वेश्चन आपके लिए इसी तरीके का ला दे रहा हूँ, छोटा सा। ये बहुत छोटी बात है जो कि हम स्किप कर जाते हैं कई बार बड़ा बड़ा पढ़ने के चक्कर में, कठिन कठिन पढ़ने के चक्कर में, लेकिन एग्जाम नमकीन की तरह आता है, ना तो मोटा एकदम और ना ही एकदम पतला, मीडियम होता है, हर चीज़ आनी है। क्लियर है। तो हमें हर चीज़ लेके चलना पड़ेगा, और वैसे भी ये पूरी मैथ का आधार है तो और ज़रूरत पड़ती है हमारे लिए।
ठीक, तो यहाँ हो सकता आपके लिए डाउट हो रहा होगा कि ये जो हमने लिख रखा है नौ बटे एक हज़ार, ये ऐसा नहीं हो सकता है। तो आगे देखते हैं, इनके लिए हम हल करके दूसरे क्वेश्चन में इस तरीके से। ये क्वेश्चन है हमारा आठ सौ चौबीस दशमलव पाँच तीन सात। तो ये तो आपके लिए दशमलव के पहले वाली संख्याओं का तो बराबर आता है स्थानीय मान, उसमें तो कोई इशू नहीं है। हमें देखना है पीछे वाले का। तो पीछे वाले में सबसे पहले मैं देखूं, इसी के लिए देखते हैं हम पाँच दशमलव के बाद जो पाँच दशमलव को हम इग्नोर कर रहे हैं कि ये पाँच का स्थानीय मान क्या होगा, तो पाँच गुणा एक बटे दस, जो कि अभी मैंने आपके लिए बताया। ठीक है, इसका स्थानीय मान क्या हो जाएगा, पाँच बटे दस हो जाएगा। क्लियर इतना? या इसी का आंसर बोल सकते हैं हम पाँच दशांश, जो कि अभी हम लिख रखे हैं। इसको और हल करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, पॉइंट फाइव हो जाएगा इसका स्थानीय मान। ठीक, क्योंकि हम 10 का भाग दे रहे हैं पॉइंट पाँच में, तो पॉइंट फाइव ही आएगा। एक आंसर इसका हो गया ये। फिर या हो गया ये अपन ने जो अभी लिखा हुआ था कि पाँच दशांश, एक आंसर ये है, तो इसके तीन आंसर हो गए। एक और हमने ऐड कर दिया अभी, दो तो मैं बता रखा था, बता चुका था अभी पिछले, ये आपके लिए एक और मैंने आंसर ऐड कर दिया। फिर तीन का स्थानीय मान, ये वाला तीन, तीन का स्थानीय मान, तो ये बना कैसे होगा फॉर्मेशन, तीन गुणा एक बटे सौ, तो ये बनेगा फाइनली तीन बटे सौ। इसको और ज़्यादा हम हल कर दें तो ये बनेगा पॉइंट दशमलव जीरो तीन या जीरो दशमलव जीरो तीन, इस तरीके से। तो एक आंसर इसका ये हो गया। तीसरा आंसर इसका हो जाएगा तीन शतांश। अब हम देखें एक और सात का स्थानीय मान, तो ये देखना है इसकी दूरी कितनी है दशमलव से, तो एक दो तीन। बस करना क्या है, जैसे हम सामान्य संख्या में देख रहे थे कि किसी भी अंक में स्थानीय मान बताने में उसका उसके पीछे कितने अंक है ये देखना होता है। और अगर आप ध्यान दें थोड़ा सा तो ये 824 अकेला जब हम लिखेंगे, दशमलव नहीं लगाएंगे, तब भी हर एक संख्या में दशमलव पीछे होता ही है, क्योंकि अगर कुछ भी हम यहाँ से बनाएंगे तो इसके बाद अंक लिख रहे होंगे। क्लियर है? तो कोई भी संख्या लिखें, ऐसा मान लिया जाता है कि 45 लिखा हुआ है, 45 में दशमलव यहाँ से लगा सकते हैं, क्योंकि जब भी हम कभी ऐड करते हैं, जैसे 45 को हमें ऐड करना है जीरो दशमलव तीन पाँच में, तो हम ऐसे ऐड कर रहे होते 45 और यहाँ पर जीरो दशमलव तीन पाँच, तो इसको हम ऐसे ले लेते हैं, कोई इशू नहीं। ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पर जैसे हमने देखा कि दो का स्थानीय मान, तो ये हम 20 ले रहे थे, कि ये देख रहे थे कि ये यहाँ पर कितने अंक हैं इसके बाद में, या फिर दशमलव जब नहीं होता है, दशमलव हम बोलते नहीं, लेकिन यहाँ दशमलव है, तो इस दो में ये देखें कि दशमलव से कितनी दूरी है, तो दूसरा स्थान है दो का, और यहाँ तीन का भी दूसरा स्थान है दशमलव से, तो तीन में देखो यहाँ पर हमने क्या किया, दो वाले में दस का गुणा किया, यहाँ पर तीन में हमने सौ का, एक बटे सौ का गुणा किया, क्योंकि एक दशमलव इस वाले का, एक इसका, एक इसका, मतलब जीरो, सॉरी एक जीरो ये, एक जीरो ये, एक जीरो ये, तो एक बटे सौ आ गया। अब सात का स्थानीय मान हमारे लिए देखना है, तो सात के स्थानीय मान में करना क्या है, गुणा एक बटे हज़ार, गुणा एक बटे हज़ार करने से एक आंसर आपका ये आ गया, तैयार हो गया। डिपेंड करता है ऑप्शन क्या पूछ रहा है, ठीक है। सात बटे एक हज़ार, इसको आप भाग कर देंगे किसका, हज़ार का, दशमलव नीचे देखें कितने जीरो हैं, हज़ार हैं तो एक दो तीन, तो दशमलव के बाद तीन अंकों के पहले जीरो आएगा, या दशमलव के बाद कितने अंक आएंगे, तीन, या तीन अंकों के पहले जीरो होगा। तो इस तरीके से एक आंसर आपका ये हो गया जीरो दशमलव जीरो जीरो सात, या इसी को आप बोल सकते हैं सात सहस्त्रांश, सात सहस्त्रांश। तीन आंसर आपके हो गए। मैं आशा करता हूँ आपके लिए ये सब चीज़ें समझ में आए होंगी, क्योंकि ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि हम स्किप कर जाते हैं जनरली, और पूछ लेता है एग्जामिनर तो बताने में फिर इशू होता है, क्योंकि हमको पता नहीं होता, हम इकाई दहाई की तरह ही पढ़ लेते हैं। ऑप्शन भी कई बार ऐसे होते हैं जो कि मिलते जुलते होते हैं। तो अब मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये बात समझ में आई।